साथियों, हमारे देश में कितनी तेजी से शेहरी करण हो रहा है, इसे आप सभी भली भाती परिचीत है। माना जाता है कि सान 2030 तक हमारी जनसंख्या, शेहरी जनसंख्या साथ करोड को पार कर जाएगी। शेहरों की बढ़ती हुई आबादी अपने साथ अनेक आउसर लेकर कर आती हैं, लेकिन साथ साथ चुनोतियां भी होती हैं। शेहरों में एक निश्चित सिमा में ही फ्लाइओर बन सकते हैं। जनसंख्या पढ़ती जाएं, कितने फ्लाइओर बनाएंगे, कहां कहां बनाएंगे, कितनी सड़के चोड़ी करेंगे, कहां कहां करेंगे। ऐसे में हमारे पास विकल्प एक ही है, मास्ट ट्रांस्पोर्टेशन, मास्ट ट्रांस्पोर्टेशन की ववस्ताओं का जादा से जादा निर्मान। इसलिए आज हमारी सरकार मास्ट ट्रांस्पोर्टेशन के साधनों और विशेश कर मेट्रो कनेक्टिविटी पर खास द्यान दे रही हैं। 2014 तक देश के सिर्फ दिल्ली NCR में ही मेट्रो का एक व्यापक विस्तार हुआ था। बाकी इकका दुकका शहरों में मेट्रो पहुंचने शुरू हुई थी। आज देश के दो दर्जन से धिक शहरों में मेट्रो या तो ओप्रेशनल हो चुकी है या फिर जल्द चालू होने वाली है। इसमें भी महाराष्टर की हिस्सेदारी है। मुंबई हो, पूने पिम्परी चिंचवड हो, ठाने हो, नागपूर हो, आज महाराष्टर में मेट्रो नेट्वर का बहुत तेजी से विस्तार हो रहा है। आज के इस आउसर पर मेरा एक आगरव पूने और हर उस शहर के लोगों से हैं, जहां मेट्रो चल रही है। मैं प्रबुत्य नागरिकों से विशेश आगरह करूँगा। समाज में जो बड़े लोग कहे जाते हैं, उनसे मैं विशेश आगरह करूँगा। कि हम कितने ही बड़े क्यों न हुए हो, मेट्रो में यात्रा की आदत समाज के हर वर्ग को डालनी चाहिए। आप जितना जादा मेट्रो में चलेंगे, उतना ही अपने शहर की मदद करेंगे।